नमस्कार दोस्तों, Hindi Ki Bindi लेकर आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हूँ। मैं आपकी दोस्त दामिनी। फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मर्द नादा पर कलाम नर्म नाजुक बेअसर। क्या वाकई ऐसा हो सकता है दोस्तों कि हीरे जैसी सख्त चीज के जिगर को एक फूल की नाजुक सी पत्ती काट सकती है? मेरा इशारा तो आप समझ ही चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आज जिस विषय पर मैं आपसे बात करने जा रही हूँ वो है सामाजिक आंदोलनों में उतरती जुड़ती रचनात्मकता। इसी सिलसिले में कुछ देर बाद मैं आपको एक ख़ास मेहमान से मिलवाऊंगी, लेकिन उससे पहले कुछ बातें हमारी और आपकी भी तो हो जाएं। दोस्तों, जब सदियों पहले कोई राजा रवि वर्मा देवी देवताओं की पेंटिंग्स बनाकर अपनी आस्था को एक चेहरा दे देता है और बदले में हजारों इल्ज़ाम खुद पर सहता है, फिर इसी सिलसिले को बरसों बाद कोई मकबूल फिदा हुसैन आगे ले जाता है और अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी पर बिठाए गए पहरों के चलते देश से बाहर ही जीने और फिर मर जाने को मजबूर हो जाता है। जब कोई इकबाल बानो किसी देश में अपनी अभिव्यक्ति और पहनावे की आज़ादी के लिए किसी ऑडिटोरियम में ख़ास तौर पर साड़ी पहने बैठकर लाजिम है कि हम भी देखेंगे गाती हैं और पूरा ऑडिटोरियम उनके विद्रोही स्वर से स्वर मिला लेता है, और फिर जब बरसों बाद किसी और देश की कोई संसद इसी नज़्म से गूंज उठती है, जब सदियों पहले कोई हरिशंकर परसाई व्यंग जैसी विधा से गाली का जवाब बोली से देता है, जब कोई अवतार सिंह संधू यानी पाश अपने सपनों को मरने से बचाने के लिए, अपने सुकून के एक पल को बाज की चोंच में जाने से बचाने के लिए अपने सीने पर गोली खाता है, जब कोई सफदर हाशमी मजदूरों और दबे कुचले वर्ग की आवाज़ न कुचली जाए इसके लिए खुद के कुचले जाने को कबूल कर लेता है, जब कोई गुरशरण सिंह एक के नाम पर पूरी कौम को जलाने पर उतारू सत्ता के विरोध में अपनी किताबें जला देता है, जब कोई Uday Prakash freedom of speech को बचाने के लिए तमाम सरकारी पुरस्कार और सम्मान लौटाने पर आमादा हो जाता है। इसी बात को और आगे बढ़ाते हैं हमारे आज के खास मेहमान अस्मिता Theatre ग्रुप के डायरेक्टर Arvind Gaur जी के साथ। अरविंद जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में। आप तशरीफ़ लाए, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया आपका भी।
थैंक यू अरविंद जी। अच्छा, सबसे पहला सवाल तो मेरा आपसे यही होगा कि आपके Theatre वर्क में लंबे समय से सामाजिक सरोकारों को काफ़ी गहरे ढंग से उठाया जाता रहा है, तो मैं चाहूँगी कि आप इस पर थोड़ी रोशनी डालें।
जब मैंने <clears throat> Theatre शुरू किया था तो ये मकसद साफ था कि मुझे Theatre क्यों कर रहा हूँ।
जी। हम्म।
Theatre मैंने गुस्से में शुरू किया था। मुझे आसपास की तमाम चीज़ों से पर बहुत गुस्सा था। तमाम आसपास घर से लेकर पड़ोस से लेकर एजुकेशन सिस्टम से लेकर सब जगह मुझे आ, मैं उसका पीड़ित था। तो मैं अपनी अभिव्यक्ति तलाश कर रहा था। पहले पढ़ाई में की, फिर कविताओं में की, फिर कुछ टेलीविजन कार्यक्रम में की, लेकिन मुझे लगा कि वो सब रास्ते नहीं हैं। फिर पत्रकारिता छोड़कर मैं Theatre में आया तो वहाँ पर मुझे अपने सवालों के उत्तर तलाश करने का मौका मिला।
हम्म।
जहाँ जहाँ मुझे लगता था कि मेरा गुस्सा है तो वहाँ उन विषयों में मैंने नाटक किए। तो मेरे कहीं ना कहीं सिस्टम से टकराते हुए नाटक थे, क्योंकि मैं 16 साल की उम्र में ही जेल चला गया था छात्र आंदोलन के सिलसिले में।
जी। जी।
तो वहाँ मुझे लगा कि ये क्या है, कुछ ऐसा किया नहीं, पुलिस वाले ऐसा व्यवहार क्यों करते हैं, और छोटे-छोटे सवाल मेरे साथ पैदा हुए कि सिस्टम ऐसा काम क्यों करता है, सिस्टम वैसे काम क्यों करता है, ऐसे अन्याय क्यों होता है, या बेइंसाफ़ी क्यों होती है, गरीबी अमीरी क्यों है, शिक्षा में भेदभाव क्यों है।
हम्म।
तो ये शोषण का पूरा जो तंत्र था उसने मुझे डिस्टर्ब किया हुआ था। और मैं अपने आसपास भी देखता था कि जब भी आ, कुछ होता था तो वहाँ पर जो ताकतवर लोग होते थे वो जीतते थे हमेशा। तो ये सोचकर जब मैं Theatre में आया तो मैंने मजदूरों के साथ काम करना शुरू किया, छात्रों के साथ काम करना शुरू किया, उनके सवालों को लेकर जो रोज़ रोज़मर्रा की दिक्कतें थी उनके साथ मेरी ट्रेनिंग हुई सीखते हुए।
जी।
तो नाटक करते हुए, सीखते हुए, देखते हुए मैं आगे बढ़ा। तो मुझे लगा कि हमारे जो सरोकार हैं, कला के सरोकार ज़िंदगी से होने चाहिए, और ज़िंदगी के साथ जो हम रोज़ाना टकराते हैं वो टकराहट में हमारी सिर्फ समाज नहीं होता है, समाज का जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो ज़्यादा हावी होता है।
जी। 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 बिल्कुल।
तो हम मेरा जो पूरा सिस्टम जैसे जैसे मैं समझता चला गया तो मेरा Theatre सोशल पॉलिटिकल होता चला गया।
हम्म।
नतीजा क्या, जितने भी आसपास छोटे छोटे आंदोलन होते थे, मजदूरों के आंदोलन होते थे, मैं उसमें चला जाता था। हम वहाँ नाटक करते थे, गीत गाते थे और समझते थे और उनके साथ संघर्ष में हिस्सेदारी करते थे।
जी, जी।
तो ये सिलसिला मेरा बढ़ता गया। जब मैं फुल टाइम Theatre में आया तो वहाँ भी ये सिलसिला मेरे साथ था।
जी।
तो हमने Theatre को सामाजिक लड़ाई का, सामाजिक बदलाव का एक रास्ता बनाया, और इसलिए मुझे लगता है कि Theatre जनता के लिए होना चाहिए और सिर्फ कला के लिए नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म।
और उसी वजह से बहुत लंबी यात्रा है, नुक्कड़ नाटक से लेकर मंच की यात्रा लगभग जो है तीस साल की यात्रा है, जहाँ पर हमने लगातार इस तरह का Theatre किया है और उससे हमारी अंडरस्टैंडिंग और बढ़ी।
जी। जी। हम्म।
और फिर दुनिया में जो बदलाव हो रहा था, दुनिया में हम देख रहे थे, चाहे डेरियोफ हो चाहे बर्तोल्ट ब्रेख्त हो, सभी ने, ये चार्ली चैपलिन भी, सभी ने कला का इस्तेमाल जो है लोक हित में किया, सरोकारों के लिए किया। तो यही हमारा था कि कला को हम कैसे इस्तेमाल करें।
बहुत सुंदर बात।
और हमारे सामने पूरी पीढ़ी थी, हमारे सामने गुलशन सिंह थे, सफदर हाशमी थे, शमसुल इस्लाम थे, गदर थे, ऐसे बहुत सारे उत्पल दत्त से लेकर तमाम लोग थे हमारे सामने जो इस काम को कर रहे थे, जिनका मकसद कला के माध्यम से बदलाव था और वो हम उसी परंपरा को हम आगे बढ़ाने की हमने कोशिश की है।
बहुत सुंदर। तो अ, अरविंद जी, दुनिया भर में क्रिएटिविटी को अभिव्यक्ति की आज़ादी से जोड़कर देखा जाता है, लेकिन ऐसी नौबत क्यों आती है जब क्रिएटिविटी यानी रचनात्मकता को बचाने के लिए अभिव्यक्ति की आज़ादी यानी फ्रीडम ऑफ स्पीच को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करना पड़ जाता है?
क्योंकि सिस्टम, हर सिस्टम जो है अपने विरुद्ध उठने वाली तमाम आवाज़ों को दबाता है, कि उसको हमेशा लगता है कि जो भी आवाज़ उठेगी वो उनके खिलाफ जाएगी।
जी।
ये हर जगह हुआ है दुनिया।
जबकि वो तो सच की आवाज़ होती है, सही की आवाज़ होती है।
हाँ, ईमानदारी की आवाज़ होती है कि उसका कोई अपना मकसद नहीं, पॉलिटिकल मकसद नहीं होता, बदलाव मकसद होता है।
जी। बिल्कुल।
तो ये आज़ाद होने के बाद भारत में हमेशा हुआ, पूरी दुनिया में हुआ है।
जी।
लेकिन यहाँ पर बहुत सारे, जैसे जेपी आंदोलन हुआ, जेपी आंदोलन जब चल रहा था उस समय आनंद पटवर्धन जैसे फिल्मकार गुरिल्ला सिनेमा बना रहे थे।
हम्म। जी।
वो अपने कम्बल में कैमरा लपेट कर पटना की सड़कों पर फिल्म शूट कर रहे थे। तो एक जो गुरिल्ला सिनेमा का कॉन्सेप्ट जो पूरी दुनिया भर में था वो भारत में जेपी आंदोलन के साथ शुरू हुआ और गुरिल्ला Theatre की शुरुआत भी कहीं ना कहीं वहीं से हुई।
क्या बात।
हम लोग भी इसी तरह करते थे कि कहीं पर भी नाटक करने के लिए अचानक गए, नुक्कड़ नाटक करने के लिए गए, जब तक पुलिस आती है तब तक हम अपनी बात कह चुके होते थे।
जी। जी।
अब पुलिस आ जाती थी तो ठीक है थाने ले जाइए वहाँ पर।
जी।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कलाएं जो होती हैं अपनी भूमिकाएं एक आक्रामक रूप से करती हैं और धीरे धीरे पहले शुरुआत में नुक्कड़ नाटक समाज में स्वीकार्य नहीं थे, कहीं ना कहीं उनको लगता था कि सवाल जवाब होते थे, पुलिस का सिस्टम प्रशासन परेशान करता था।
जी। जी।
लेकिन पिछले पंद्रह बीस सालों में अब स्कूल कॉलेजों में नुक्कड़ नाटक पहुंच गए हैं।
हम्म।
ये सबसे बड़ी बात है कि और अभी उस तरह की पुलिस अगर दखल भी देती है तो जनता खुद उसका मुकाबला कर देती है।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं हमें जब भी हमारी अभिव्यक्ति पर आक्रमण होता है तो कला ही उसका मुकाबला करती है। जैसे मेरे बहुत सारे नाटक रोके गए, नाटकों पर प्रतिबंध लगाया गया, कई राज्यों में लगाया गया।
जी, जी। जी।
गुजरात में तो डेरियोफो का मेरा नाटक था, उसको आज तक मैं नहीं कर पाया उसको। तो ऐसे Delhi में भी हुआ, हर जगह हुआ।
जी।
और यहाँ तक कि मेरे हम हर संस्थान से ब्लैक लिस्टेड हैं, हमें कोई नहीं बुलाता है, हम लोग अपने बल पर ही करते हैं।
जी। जी।
सबको लगता है कि हम सरकार के खिलाफ काम कर रहे हैं, जबकि हम सरकार के खिलाफ नहीं काम कर रहे हैं, हम सिस्टम के खिलाफ काम कर रहे हैं जो गलत है। तो ये और जब जब हमारे साथ हुआ तो हम लोगों ने नए रास्ते अपनाए। जब हमें ऑडिटोरियम बंद हो गए, Delhi में डेढ़ दो साल तक हमें कोई हॉल नहीं मिला, तो हमने सड़कों पर, छतों पर, मोहल्लों में मंच के नाटक भी वहाँ पर किए। तो ये पूरे देश भर में जब भी आज़ादी पर, किसी भी तरह की आज़ादी पर आक्रमण होगा तो जो सही Theatre है, जो सही कला है, वो सड़क पर आएगी। जब जनता धरने पर होगी तो कला को भी धरने पर होना चाहिए।
और आज के माहौल में भी हम देख रहे हैं कि हमारे स्टूडेंट्स, हमारे आर्टिस्ट, हमारे लिटरेरी पर्सन अपनी बात को सही जगह तक पहुंचाने के लिए, ऊंचे हलकों तक पहुंचाने के लिए क्रिएटिविटी यानी रचनात्मकता का सहारा ले रहे हैं। कविताओं के ज़रिए, पेंटिंग्स के ज़रिए, गीतों के ज़रिए, होर्डिंग्स, स्लोगन, इन सब के ज़रिए, Theatre के ज़रिए।
जी।
तो इसके पीछे क्या सोच काम कर रही है? क्या लगता है इन लोगों को कि वाकई मतलब ये चीज़ असर डाल पाएगी, इन चीज़ों का कोई फ़ायदा है?
नहीं नहीं, फ़ायदा बिल्कुल है, क्योंकि बंदूक का जवाब बंदूक से नहीं दे सकते, लाठी का जवाब लाठी से नहीं दे सकते।
बिल्कुल, ये तो सच है।
सिस्टम बहुत ताकतवर है, तो उसका मुकाबला जो है आप अपने तरीकों से हैं जो हमारे पास हथियार है।
जी।
और सबसे बड़ी लड़ाई जो दिमाग से लड़ी जाती है, लोगों को आप कला के माध्यम से उनको अवेयर कर, कर, करते हैं। जैसे भारत में मजदूर आंदोलन से लेकर जब यहाँ पर Delhi में विस्थापन हुआ था मजदूरों का, बहुत बड़ा आंदोलन चला था, उससे लेकर भ्रष्टाचार वाला आंदोलन हुआ, निर्भय का हुआ, और अब जो है नागरिकता के सवाल को लेकर लोग सड़कों पर हैं। इन तमाम आंदोलनों में लोगों ने, विशेष रूप से युवा पीढ़ी ने इन तमाम माध्यमों का इस्तेमाल किया, कविताओं से लेकर पेंटिंग से लेकर स्लोगन से लेकर और नाटक, गाने, वो सब जो है आंदोलनों के साथ साथ चले। मुझे याद है जब निर्भया वाला आंदोलन था तो राष्ट्रपति भवन पर बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की भीड़ थी और बहुत बड़ी हिंसा होने की उस दिन उम्मीद थी, ऐसा लग रहा था हिंसा ना हो, लेकिन Theatre वाले सामने आए, अस्मिता Theatre ग्रुप ने उस आंदोलन को संभाला, सबके झंडे, बैनर, टोपी हटाई और वहाँ सिर्फ जो लोग थे और अहिंसा के साथ गानों की आवाज़ें थी, नारों की आवाज़ें थी, लोग सड़कों पर जो है चौक से पेंटिंग बना रहे थे, चित्र बना रहे थे, नारे लिख रहे थे, तो कहीं ना कहीं प्रतिरोध जो है सकारात्मक हो गया।
बिल्कुल।
नतीजा इतना बड़ा परिवर्तन जो है हुआ, का नए कानून आए, नई चीज़ें आई, अवेयरनेस आई। तो कला का जो इस्तेमाल है Protest में वो पूरी दुनिया में हुआ है और यहाँ पर बहुत उसकी ताकत दिखाई दे रही है। और मुझे लगता है कि ये अब ये सिलसिला और आगे बढ़ेगा। जो लोग सिर्फ कला को कला के लिए करते हैं या सरकारी इनाम पाने के लिए करते हैं, पद पाने के लिए करते हैं या कमेटी में बैठने करते हैं, ग्रांट लेने के लिए करते हैं, उनको भी चाहिए कि समाज के साथ जुड़े, समाज के अंदर क्या हलचलें हो रही हैं, क्या परिवर्तन हो रहे हैं, किस तरह की नई नई चीज़ें आ रही हैं, युवा किस कैसा लेखन कर रहे हैं, नई कविता बहुत लिखी जा रही है, तो किस तरह से हो रहा है, उसके साथ जुड़ेंगे तो उनकी कला भी मजबूत होगी। बिना समाज को समझे, समाज के साथ जुड़े कलाएं कोई भी मजबूत नहीं होती है। कलाओं की जो उत्पत्ति है, जो उनके जो ताकत है, वो करंट जो है समाज के आंदोलनों से ही आता है।
क्या बात है। अरविंद जी, लास्ट में चलते चलते एक सवाल का जवाब तो मैं ज़रूर आपसे चाहूँगी और दिल से चाहूँगी कि वाकई मतलब एक मूवमेंट का अहम हिस्सा होते हुए आपको लगता है कि गोली का जवाब बोली से दिया जा सकता है, रंगोली से दिया जा सकता है?
बिल्कुल, क्योंकि मैं भगत सिंह का उदाहरण लीजिए। भगत सिंह ने ज़िंदगी में सिर्फ एक बार गोली चलाई और उसके बाद उन्होंने जब पार्लियामेंट के अंदर प्रतीकात्मक रूप में जब बम फेंका था प्रतीकात्मक रूप से, तो उन्होंने दुनिया को दिखाने के लिए, अपनी विचारधारा को दुनिया तक पहुंचाने के लिए उस माध्यम का इस्तेमाल किया था।
वो भी प्रतीकात्मक रूप में।
और वो हम इतने सालों के आंदोलनों में मैंने देखा है कि शांतिपूर्ण तरीके से, कलात्मक रूप से और अपनी आवाज़ को मजबूती से रखने से आंदोलन लंबा चलता है, आंदोलन की ताकत रहती है और पुलिस के दमन हो चाहे जो या किसी भी तरह से सरकार दबाने की कोशिश करे, उसकी जो ताकत है, उसकी जो ऑक्सीजन है, वो कलाओं से मिलती है और कलाओं को भी वहाँ से ताकत मिलती है। तो मुझे लगता है कि गोली का जवाब गोली नहीं होना चाहिए। गोली का जवाब जो आपका जो है अपने एक छोटा सा नारा हो सकता है, छोटा सा गुलाब का फूल हो सकता है, छोटा सा एक मुस्कुराहट हो सकती है, एक गाना हो सकता है, एक कविता हो सकती है, एक पेंटिंग हो सकती है, क्योंकि हमारा समाज उसी से आगे बढ़ेगा। हिंसा हिंसा का जवाब नहीं है, क्योंकि सिस्टम हिंसा करना चाहता है, वो चाहता है कि हिंसा हो ताकि आंदोलन टूटे, लोग लोग जो है भयभीत हो घरों के अंदर बैठ जाएं। ले लोग जी सरोकारों के लिए ज़रूरी है कि हम अपने आंदोलन को शांतिपूर्वक करें, ढंग से करें और कलाओं की जिम्मेदारी है कि वो हर समय धरने के साथ धरने की तरह खड़ी रहे।
और सही सरोकारों को भूल जाएं। क्या बात है। अरविंद जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने हमें वक्त दिया, इसके लिए आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया अरविंद जी।
शुक्रिया आपका भी, क्योंकि आपने इतने महत्वपूर्ण विषय पर बातचीत की।
Thank you so much, thank you.
शुक्रिया।
तो दोस्तों, समय बदलता है, समाज बदलता है, स्थितियां बदलती हैं, मगर नहीं बदलते तो सरोकार और सरोकारों के तमाम जवाब, सही जवाब, सही समय पर जवाब। तो इसी के साथ हमारी आज की कड़ी यहाँ समाप्त होती है। अगली मुलाकात में फिर कोई ऐसी बात होगी जो मेरे दिल से निकले, आपके दिल तक पहुँचे। तब तक के लिए नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।